आकाशिय इंटेलीजेंस एक बड़ा विचार है जो हमें यह समझने में मदद करता है कि ब्रहमांड और पृत्वी पर जीवन कैसे जुड़े हुए हैं। प्राचीन भारत में लोगों का मानना था कि आकाश या आकाश केवल खाली जगह से कहीं अधिक है। यह वास्तव में ब्रहमांड का एक स्मार्ट और मेहित्वपून हिस्सा है। आकाशिय बुद्धिमत्ता एक शक्ति-शाली शक्ति की तरह है जो हम सहित दुनिया की हर चीज को प्रभावित करती है। यह केवल भौतिक चीजों के बारे में नहीं है बलकि हमारे विचारों, भावनाओं और आध्यात्मिक अनुभवों के बारे में भी है। यह बुद्धि हमें सहायता यहानी पहुंचा सकती है, यह इस बात पर निर्भर करता है कि हम इसके साथ सामंजसे रखते हैं या नहीं। जब हम सामंजसे में होते हैं, तो हमें लगता है कि चीजें अच्छी तरह से चल रही हैं और हमारा भागे अच्छा है। जब हम सामन जसे में नहीं होते हैं, तो हमें बाधाओं का सामना करना पड़ सकता है या ऐसा महसूस हो सकता है कि चीजें सही नहीं हो रही हैं. प्राचीन भारतिय शिक्षाएं हमें बताती हैं कि खूद को इस ब्रहमांडिय शक्ती के साथ जोड़ना में हित्वपून है। हम इसे ध्यान जैसी प्रताओं या अपने आसपास की दुनिया के प्रती जागरूख होने के माध्यम से कर सकते हैं। जब हम एक जुट होते हैं तो हम इस ब्रहमांडिय बुद्धिमत्ता का लाब उठा सकते हैं और ग्यान और मार्गदर्शन प्राप्त कर सकते हैं जो कि हम जो पहले से जानते हैं उससे परे हैं। इस बुद्धिमत्ता को समझकर और उसके साथ जुड़कर हम अधिक खुशाल और प्रबुद जीवन जी सकते हैं प्राचीन भारत में लोग यह भी मानते थे कि आकाश या आकाश बहुत मेहित्वपून है यह सिर्फ खाली जगह नहीं है बलकि यह सब कुछ एक साथ रखता है यह उस गोंद की तरह है जो ब्रहमांड को संतुलन में रखता है आकाश का सम्मान करके हम उन अद्रिशे शक्तियों को पहचान रहे हैं जो हमारी दुनिया को नियंतरित करती है आकाश की ओर देखने से हमें याद आता है कि हम बड़े ब्रहमांड में कितने चोटे हैं और हमें हर चीज से जुड़ाव महसूस करने में मदद मिलती है यह हमें ब्रहमांडिय बुद्धिमत्ता के साथ तालमेल बिठाने और हमारे जीवन में अधिक सामंज से लाने में भी मदद करता है आकाश के मेहित्व में यह विश्वास दुनिया को देखने का एक तरीका है जो हर चीज को जुड़ा हुआ और बुद्धिमान मानता है यह हमें ब्रहमांड के प्रती गहरा सम्मान रखने और इसे सम्मान देने और समझने वाले तरीके से जीने के लिए प्रोटसाहित करता है प्राचीन भारत की सम्रिद विरासत में वेदों की शिक्षाओं में निहित विभिन रीती रिवाज हैं जिनका उद्देशे व्यक्तियों को ब्रहमांड ये ग्यान के साथ जोड़ना है यह संग्रिखन केवल ब्रहमांड के भौतिक पहलूं को समझने से परे है बलकि इसमें खुद को उंगहरी, सुक्ष्म उर्जाओं के साथ जोड़ना भी शामिल है जो पूरी स्रिष्टी को नियंतरित करती हैं ये रीतिरिवाज ब्रहमांड के साथ किसी के बंधन को मजबूत करने के लिए हैं जिससे एक ऐसा जीवन प्राप्त होता है जो चीजों के प्राकृतिक प्रवाह के साथ तालमेल बिठाता है एक मेहित्वपून अभ्यास में आकाश का सम्मान और आदर करना शामिल है जो ब्रहमांड की वैदिक समझ में सबसे नाजुक और जटिल तत्व है यह अकसर दिन के अलग-अलग समय, विशेशकर सुबह, दोपर और शाम के समय आकाश की ओर देखकर किया जाता है आकाश की ओर देखने और उपर के विशाल विस्तार को श्रद्धांजली देने का यह कारे केवल एक भौतिक इशारा नहीं है बल्कि ब्रहमांड को संतुलन में रखने वाली विशाल बुद्धिमत्ता की एक प्रतिकात्मक्स्वी कृति है यह सभी चीजों के अंतरसंबंद और उस विशाल ब्रहमांडिय ग्यान की याद दिलाता है जिसका हम एक हिस्सा है एक अन्य आवशे का भ्यास ध्यान है जो स्वैंग को ब्रहमांडिय ग्यान की बुद्धिमत्ता के साथ संग्रेखित करने में एक मूलबूत कदम के रूप में कारे करता है ध्यान के माध्यम से व्यक्ति अपनी जागरुकता को गहरा कर सकते हैं और अपने दिमाग को शांत कर सकते हैं जिससे अस्तित्व के सूक्ष्म पहलूं से जुड़ने के लिए जगह बन सकती है नियमित रूप से ध्यान करने से व्यक्ति अपने विचारों के शोर को पार कर सकते हैं और चेतना की उच्छ अवस्थाओं तक पहुंच सकते हैं जिससे वे ब्रहमांड की लए और पैटर्न के प्रति अधिक ग्रहनशील बन जाते हैं योग जब आध्यात्मिक अनुशासन के रूप में अभ्यास किया जाता है तो यह ब्रहमांडिय बुद्धिमत्ता के साथ तालमेल बिठाने का एक तरीका भी है शारीरिक मुद्राओ को सांस नियंतरन के साथ जोड़कर योग शरीर और दिमाग को संतुलित करने में मदद करता है जिससे व्यक्तियों को ब्रहमांडिय ग्यान की उच्छ आवरित्तियों का लाब उठाने की अनुमती मिलती है योग को शरीर के भीतर विभिन तत्वों में सामंजस स्थापित करने इसे ब्रहमांडिय उर्जा के लिए एक चैनल में बदलने के साधन के रूप में देखा जाता है इसके अलावा सचेतन्ता और जाग्रूप जीवन जीने के अभ्यास पर जोड़ दिया जाता है अपने विचारों, कारियों और पर्यावरन पर उनके प्रभाव के प्रती सचेत रहकर व्यक्ति खूद को ब्रहमांडिय व्यवस्था के साथ जोड़ सकते हैं इसमें ऐसे तरीके से जीना शामिल है जो प्रकृती का सम्मान करता है, सभी जीवित प्राणियों के अंतरसंबंद को पहचानता है और इस तरह से व्यवहार करता है जो ब्रहमांड के संतुलन और सद्भाव का समर्थन करता है संक्षेप में ब्रहमांडिय बुद्धिमत्ता के साथ तालमेल बिठाने की प्राचीन भारतिय प्रताओं में आकाश की ओर देखना और योग का अभ्यास करने जैसी शारीरिक प्रताओं के साथ साथ ध्यान और माइंडफुलनेस जैसे मानसिक विश्यों का मिश्रन शामिल इन प्रताओं का लक्ष ब्रहमांड के साथ गहरे संबंध को बढ़ावा देना, चीजों की भवे योजना में अपने स्थान के बारे में अंतरद्रिष्टी प्राप्त करना और एक ऐसा जीवन जीना है जो पूरे अस्तित्व को नियंतरित करने वाली विशाल बुद्धिम शक्तियों के साथ सद्भाव में हो